Hello friends, this is Sanjay Sankhyan and you are watching Hpnotifications by Sankhyan. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं इनकम टैक्स एक्ट के तहत कुछ अपडेट लेके आया हूँ। यदि अभी तक भी आपने अपना इनकम टैक्स रिटर्न नहीं भरी है तो मेरा ये अपडेट आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। इनकम टैक्स एक्ट के अनुसार 30 जुलाई तक इनकम टैक्स रिटर्न भरना जरूरी है, परंतु इस बार कोविड नाइन्टीन की वजह से इसे 30 सितंबर तक बढ़ा दिया गया है। यदि 30 सितंबर तक भी आपकी ITR नहीं भरी जाती है तो कभी भी Income Tax Department की तरफ से नोटिस आपके घर में पहुँच सकता है। जो दूसरा अपडेट मैं आपके साथ लेके आया हूँ वो है यह है कि इनकम टैक्स ने अपनी वेबसाइट, जो पुरानी वेबसाइट थी उसको अपग्रेड करके नया वर्जन 2.0 इंट्रोड्यूस किया है। इसमें क्या-क्या चेंजेस हैं उसके बारे में भी मैं आपको अपडेट करूंगा। तीसरा जो अपडेट मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं कि इस वर्ष आपको इनकम टैक्स भरने की दो ऑप्शनें रहेंगी। आप चाहें तो पुराने ओल्ड रिजीम या न्यू रिजीम में इनकम टैक्स भर सकते हैं। इसमें क्या आप Tax Slabs रहेंगे इस पे भी हम चर्चा करेंगे। परंतु एक बात जो महत्वपूर्ण मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा, यदि आपने एक बार न्यू रिजीम में स्विच ओवर कर लिया तो फिर उसको चेंज करने की ऑप्शन आपके पास नहीं रहेगी। इस पर का क्या होगा इनकम टैक्स स्लैब, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो ये सब जानने के लिए जुड़े रहिए Hpnotifications। दोस्तों, इनकम टैक्स में आपको कुछ टर्म्स मिलेंगी, assessee, assessment year, previous year, gross total income. Assessee वो पर्सन है जिनका इनकम टैक्स कट रहा है। असेसमेंट ईयर वो ईयर है जिस ईयर के लिए आप इनकम टैक्स भर रहे हैं, और असेसमेंट ईयर वो ईयर हुआ जिसमें, जिसमें आप इनकम टैक्स रिटर्न भर रहे हैं, और प्रीवियस ईयर या फाइनेंशियल ईयर वो ईयर हुआ जिसके लिए आप इनकम टैक्स भर रहे हैं। ग्रॉस टोटल इनकम ऐसी इनकम है जो आपके पांच सोर्स ऑफ इनकम है, उनसे जो टोटल इनकम आती है उसे ग्रॉस टोटल इनकम हम लोग बोलते हैं। कुछ इसमें आपको डिडक्शंस मिलेगी, एग्जम्पशंस मिलती हैं, ठीक है। अब जो स-, पांच जो सोर्स ऑफ इनकम है, जो आपके पास टोटल इनकम आती है, वो सिर्फ इनकम टैक्स एक्ट के तहत सिर्फ पांच ही सोर्स हैं जहां से आपको इनकम टैक्स के लिए, अ, जो इनकम आती है। सबसे पहले है सैलरी, सैलरी या पेंशन। और जो दूसरा इसमें सोर्स है वो है income from house property. House property का मतलब ये हुआ कि यदि आपको उसमें से रेंट आ रहा है तो वो भी आपका एक सोर्स ऑफ इनकम हुआ। तीसरा जो आपका एक सोर्स ऑफ इनकम रहता है बिजनेस एंड प्रोफेशन। अगर आपका बिजनेस चल रहा है या आप कोई प्रोफेशन कर रहे हैं तो वो भी आपका एक सोर्स ऑफ इनकम रहेगा। चौथा आता है कैपिटल गेन। कैपिटल गेन वो गेन हुआ यदि आप कोई अपने, अ, फिक्स असेट्स बेचते हैं, उनसे जो आपको प्रॉफिट होता है वो आपका कैपिटल गेन हुआ। और पांचवा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस एक ऐसा हेड है जो कहीं भी आपका अगर इनकम एडजस्ट नहीं हो रही है वो आपकी इस इनकम हेड में आएगी। जैसे कि एफडीआर के ऊपर आपका इंटरेस्ट आ रहा है या आपका सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट है, वो सारी इनकम जो है वो इस पाँचवें आपके हेड ऑफ अकाउंट में आएगी। इस वीडियो में मैं सिर्फ इनकम फ्रॉम सैलरी ही डिस्कस करेंगे। अगर आपने ITR भरनी है, इनकम टैक्स रिटर्न भरनी है, तो आपके पास ये तीन डॉक्यूमेंट जो है वो इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। फॉर्म 16 डीडीओ के द्वारा इशू किया जाता है, जिसमें पूरी जो आपने इनकम की डिटेल जो अपने डीडीओ को दे रखी है वो रहती है। अगर आपके पास ये फॉर्म है तब भी आप इनकम टैक्स रिटर्न भर सकते हैं। यदि आपके पास ये नहीं है तो आपके पास सैलरी स्लिप लास्ट ईयर की होनी चाहिए, उससे भी आप इनकम टैक्स रिटर्न भर सकते हैं। यदि आपके पास वो भी नहीं है तो आपके पास जो लास्ट ईयर की बैंक स्टेटमेंट है, जिस खाते में, जिस सेविंग अकाउंट में आपकी सैलरी आ रही है, उसमें से भी आप जो है वो इनकम टैक्स रिटर्न जो है वो भर सकते हैं। उसके अतिरिक्त आपको ऑनलाइन ITR भरने के लिए यूज़र नेम और पासवर्ड मैंडेटरी है। यूज़र नेम आपका वो रहेगा जो आपका पैन नंबर है, और जो पासवर्ड जो आपने बनाया है, इफ़ आपका जो पासवर्ड है वो आप भूल चुके हैं तो एक ऑप्शन इसमें रहती है, वहाँ से आप रीसेट फॉरगेट पासवर्ड पे जाके उसको रीसेट कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया कि अब इस बार आपको दो मेथड रहने वाले हैं इनकम टैक्स भरने के लिए, एक ओल्ड रिजीम और न्यू रिजीम। इसके जो रेट्स हैं, जो स्लैब हैं वो इस तरह हैं। जो ये मैं स्लैब बता रहा हूँ ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू के। ढाई लाख तक आपको कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। ढाई लाख से पाँच तक आपको पाँच परसेंट टैक्स रहेगा, पाँच से दस तक ट्वेंटी परसेंट और दस लाख और उससे अब अगर आपकी इनकम है तो थर्टी परसेंट आपका टैक्स रहेगा। ये तो थे ओल्ड रिजीम के, ओल्ड रिजीम के। और अब आपको मैं बता रहा हूँ जो एक फ्लैट रेट है या जो न्यू रिजीम है उसमें भी आपको ढाई लाख तक कोई आपको इनकम टैक्स नहीं है। ढाई से पाँच तक आपको पाँच परसेंट देना पड़ेगा, पाँच से साढ़े सात तक टेन परसेंट, उसके बाद पाँच पाँच टेन के बाद फिफ्टीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी, ये जो है वो ढाई ढाई लाख पे आपका पाँच परसेंट जो वो टैक्स जो बढ़ता रहेगा। अब मैं आपसे एक बात और अपडेट देना चाहूँगा कि ये ऑनलाइन इनकम टैक्स रिटर्न भरना किसके लिए मैंडेटरी है? ऐसे इंडिविजुअल के लिए जो टैक्स की रेंज में आ रहे हैं, एक उनके लिए, दूसरा ऐसे इंडिविजुअल जो टैक्स का रिफंड क्लेम करना चाहते हैं उनके लिए, और तीसरा ऐसा इंडिविजुअल जिसने हाउस लोन पे रिबेट लेनी है उनके लिए ये ऑनलाइन इनकम टैक्स रिटर्न भरना मैंडेटरी है।
अब ऑनलाइन ITR अपने आप कैसे भरें, ये आपके मन में भी क्वेश्चन हो सकता है। तो मैंने पहले ही आपसे बताया कि गूगल बाबा के पास हम जाएंगे, वहाँ पे हम आ, लिखेंगे इनकम टैक्स रिटर्न, या हम अगर सिंपल में लिखना चाहें तो income tax dot G O V dot in ये इसका यू आर एल है। आप यहाँ इस पर सर्च करके आपके पास एक इंटरफेस यहाँ पे ये खुलेगा। ये न्यू वेबसाइट है, जो पुराने वाली थी वो उसको अपग्रेड कर दिया है। इसमें तीन ऑब्जेक्टिव लेके इसको अपग्रेड किया गया है। जो पहला ऑब्जेक्टिव ये है कि कुछ चीज़ें जो रिडंडेंट हो चुकी थी उसको इसमें से डिलीट कर दिया गया है। और जो दूसरी चीज़ जो मेन रहेगी वो ये है कि इसमें डाटा जो है वो प्रीफिल आएगा। प्रीफिल का मतलब ये हुआ कि जो फॉर्म 16 पे आपने अपनी स्टेटमेंट दे रखी है वो डाटा ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। और जो तीसरी थी टैक्स इवेशन बचाने के लिए, कि होता क्या था कि जो फॉर्म 16 पे हम केवल कुछ डाटा अलग चला जाता था और कुछ जब हम फिल करते थे कुछ गलतियां रह जाती थी, तो अगर उस डाटे को, क्योंकि ये प्री फिल आएगा, अगर हम चाहते हैं कि उसमें चेंज करना तो टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से क्लियर इंस्ट्रक्शन है कि अगर आप उसको चेंज करना चाहते हैं तो then you must have some supporting document. तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें हम कुछ फिगर छुपा नहीं पाएंगे। तो ये बहुत अच्छा न्यू इंटरफेस इन्होंने लेके आए हैं और इसको कैसे ऑनलाइन भरे जाएगा, अगर मैं इस वीडियो में बनाता हूं तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं कोशिश करूंगा कि एक ऑनलाइन कैसे इनकम ITR भरी जाती है उसमें मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊं। इसी तरह की वीडियो मैं आपके साथ लेके आता रहूंगा, अपडेट आपको करता रहूंगा। Keep watching Hpnotifications by sankhyan. जय हिंद, जय हिमाचल।